Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूं एक ऐसी चटपटी चटनी की रेसिपी जो आपके खाने का और भी ज़्यादा स्वाद बढ़ा देगी। तो आज हम बनाने वाले हैं कोकोनट, टोमेटो एंड coriander की बहुत ही ज़्यादा यमी एक डिलीशियस चटनी। तो फ्रेंड्स लेट्स गेट स्टार्टेड. तो फ्रेंड्स इसके लिए हमें लगेगा वन टेबलस्पून के बराबर ऑयल जो मैंने पैन में डाला है, इसे हम गरम कर लेते हैं। इसके बाद मैं ऐड करूँगी एक इंच का टुकड़ा जिंजर यानी अदरक और दो से तीन मिर्च लिया है मैंने ग्रीन चिलीज और साथ में दो बड़े टमाटर यानी टू टोमेटोज चॉप किए हुए और गार्लिक लिया है मैंने चार से पाँच और इसे हम अच्छे से हाई फ्लेम पर रोस्ट करेंगे दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए कंटिन्यूसली। तो फ्रेंड्स हम इसे रोस्ट करेंगे तो इसे हाई फ्लेम पर ही करना है। तो फ्यू मिनट्स के बाद ही अच्छे से आप देख सकते हैं रोस्ट हो चुका है। इससे चटनी का फ्लेवर और भी अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे ठंडा कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद मैं इसे मिक्सी जार में ऐड करूँगी और साथ में इसमें ऐड करूँगी वन फोर्थ कप के बराबर रोस्टेड पीनट यानी भुना हुआ मूंगफली। तो ये ग्राउंड नट है जिसे मैंने रोस्ट कर लिया था और स्किन निकाल दिया है। साथ में coriander हाफ कप के बराबर ऐड करेंगे यानी धनिया पत्ता और हाफ कप के बराबर मैं इसमें ऐड करूँगी नारियल, फाइनली स्लाइस किया हुआ कोकोनट। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक स्वाद अनुसार यानी salt according to taste add करना है। और इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ कप के बराबर पानी और इसे हम थिक चटनी जैसा पेस्ट बनाएँगे। तो इसे हम अच्छे से पीस लेते हैं फाइन पेस्ट में। तो ये हमारी चटनी पिस कर तैयार है, बिल्कुल फाइन पेस्ट में आप देख सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लगता है फ्रेंड्स और आप अपने हिसाब से इसमें मिर्ची एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप तीखा खाते हैं तो आप इसमें ज़्यादा चिली भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। तो अब सेम पैन में मैंने ऐड किया है हाफ टेबल स्पून के बराबर ऑयल और मैं इसमें ऐड करूंगी रेड चिली, लाल मिर्च टुकड़े में तोड़ा हुआ, वन टीस्पून के बराबर मस्टर्ड सीड यानी सरसों के दाने, करी लीव्स और साथ में वन टीस्पून के बराबर मैंने उड़द दाल ऐड किया है और इसे 30 सेकेंड्स के लिए भून लेते हैं। तो इससे बहुत अच्छा क्रंच आता है और सरसों, उड़द दाल और मिर्च, करी पत्ता से इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैं ये टेम्परिंग यानी तड़का डालूंगी चटनी के ऊपर और इसे हल्का सा मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारी यमी चटनी बनकर तैयार है। आप इसे एंजॉय कीजिए विद पकौड़ा, साथ में इडली के साथ भी खा सकते हैं, इसे डोसे के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और पसंद आए मेरा चैनल तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरा लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata and bye bye and happy Diwali to all of you.